Good morning children and dear parents. आज हम लोग एलकेजी की क्लास में हिंदी कविता पढ़ेंगे। तो बच्चों, आप लोगों को यहाँ कौन सा चित्र दिख रहा है? जी हाँ, यहाँ बंदर का चित्र बना हुआ है। तो हमारे कविता का क्या नाम है? बंदर। बंदर कविता आपके पाठ्य पुस्तक पूजा गीतमाला में दिया हुआ है। कविता संख्या तेरह, बंदर। तो चलिए हम इसे पहले सुनते हैं। आप लोगों को ध्यान से सुनना है बच्चों। नन्हा कलाकार बंदर नहीं बनाता अपना घर, बाँध लिए पैरों में घुंघरू, डमडम बाजे डमरू, कुछ थोड़े पैसे की आशा, नाचे कूदे करे तमाशा। तो बच्चों, अब हम लोग इसका एक्शन सीखेंगे। तो चलिए। नन्हा कलाकार बंदर नहीं बनाता अपना घर, बाँध लिए पैरों में घुंघरू, डमडम बाजे डमरू, कुछ थोड़े पैसे की आशा, नाचे कूदे करे तमाशा। तो बच्चों, अब आप लोग अपनी जगह पे खड़े हो जाइए। हम लोग इसे साथ में करेंगे एक्शन के साथ। नन्हा कलाकार बंदर नहीं बनाता अपना घर, बाँध लिए पैरों में घुंघरू, डमडम बाजे डमरू, कुछ थोड़े पैसे की आशा, नाचे कूदे करे तमाशा। तो बच्चों, इस कविता में किसके बारे बताया जा रहा है? इस कविता में बंदर के बारे बताया जा रहा है। बंदर अपने पैरों में क्या बाँध लिया है? बंदर अपने पैरों में घुंघरू बाँध लिया है। और जब डम डम डमरू बाजता है तो वो क्या करता है? वो नाच दिखाता है। तो बच्चों, आप लोगों को इसी तरह से इस कविता को याद करना है और सीखना है। बच्चों, अब हमारा दूसरा कविता है। तो आप लोगों को यहाँ कौन सा चित्र दिख रहा है? जी हाँ, ये भालू का चित्र है। तो हमारा कविता का क्या नाम है? भालू। तो चलिए हम इसे पहले सुनते हैं। भालू कविता आपके पाठ्य पुस्तक पूजा गीतमाला में दिया हुआ है।
कविता संख्या चौदह, भालू। तो चलिए हम इसे पहले सुनते हैं। कहाँ गई आज़ादी वन की, बेचारे भालू के मन की, बाँध दिए पैरों में घुंघरू, डम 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 बाजे डमरू, नाचे कूदे करे सलाम, मांगे पैसा कौड़ी दाम। तो बच्चों, अब हम इसका एक्शन सीखेंगे। कहाँ गई आज़ादी वन की, बेचारे भालू के मन की, बाँध दिए पैरों में घुंघरू, डम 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 बाजे डमरू, नाचे कूदे करे सलाम, मांगे पैसा कौड़ी दाम। तो बच्चों, अब आप लोग अपनी जगह पे खड़े हो जाइए, हम इसे साथ में करेंगे। कहाँ गई आज़ादी वन की, बेचारे भालू के मन की, बाँध दिए पैरों में घुंघरू, डम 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 बाजे डमरू, नाचे कूदे करे सलाम, मांगे पैसा कौड़ी दाम। तो बच्चों, इस कविता में किसके बारे बताया जा रहा है? इस कविता में भालू के बारे बताया जा रहा है, उसके मन के बारे बताया जा रहा है। भालू को क्या पसंद है? वन में आज़ाद घूमना। उसके पैरों में क्या बाँध दिए गए हैं? उसके पैरों में घुंघरू बाँध दिए गए हैं। वो नाचता कूदता और सबको सलाम करता है। तो बच्चों, इसी प्रकार से आप लोगों को इस कविता को याद करना है और सीखना है। धन्यवाद।